परिचय कि पौधे उद्धीपनों की उपस्थिती के कारण स्थिर रह सकते हैं तथा उनके प्रती अनुक्रिया कर सकते हैं। क्या हम ये भी कह सकते हैं कि पौधों में हॉर्मोन्स पौधों की वृध्धी को प्रभावित करके उनके व्यवहार को समनवाईत करते हैं। हाँ, बिल्कुल, और पौधों की वृध्धी पर पढ़ने वाला प्रभाव पौधे के भाग जैसे जर तथा तने में गती का परिणाम हो सकता है। पौधे वृध्धी द्वारा विभिन उद्धीपनों के प्रती बहुत धीमी अनुक्रिया करते हैं। तो आओ, इस सद्ध्याय में हम नियंत्रण एवं समन्वय के बारे में विस्तार से चर्चा करें। इस पाठ के अन्त में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। पौधों में समन्वय को समझना। उद्धीपन की तातकालिक अनुक्रिया का पता लगाना। वृद्धी के कारण गती को समझना। पौधों में हार्मोनों का पता लगाना। दीप्तिक कालिता तथा पुष्पन का अध्धेयन करना। जन्तुओं में हार्मोनों का पता लगाना। अंतासरावी गरंथियों की सन्नचना तथा उनके कारियों को समझना पौधों में समनवय पौधों में तंत्र का तथा पीशिये तंत्र का अभाव होता है पौधे उद्धी पनों के प्रती दो प्रकार की गतियों के द्वारा अनुक्रिया करते हैं एक पृध्धी पर आश्रित यानि आश्रित वृध्धी और दूसरी वृध्धी से मुक्त यानि स्वतंत्र वृध्धी गती वृध्धी पर आश्रित यानि आश्रित वृध्धी गती से अधिक तेज होती है, तथा ये पौधे द्वारा वैद्युतरसायन संकेतों के प्रय पौधों की गती को अनुवर्तन करती है। अनुवर्तन करती हैं। प्रकाश की प्रती पौधे या पौधे के भाग की दिशिये गती है। अधारण जणें धनात्मक गृत्वानुवर्तन दर्शाती हैं। पौधे की जणों में धनात्मक गृत्वानुवर्तन जबकी पौधे के तनों में रिनात्मक गृत्वानुवर्तन पाया जाता है। रसायन अनुवर्तन रसायनों के प्रती पौधे या पौधे के भाग की दिशिये गती है। उधारण बीजांड की तरफ पराग नलिका की वृत्थी। जलानुवर्तन जल के प्रती पौधे या पौधे के भाग की दिशिये गती है। उधारण जणें। व्रिद्धी के कारण गदी जब प्रतान किसी आधार के संपर्क में आते हैं, तो प्रतान का वहभाग जो वस्तु के संपर्क में है, उतनी तीवृता से व्रिद्धी नहीं करता है, जितना प्रतान का वहभाग जो वस्तु से दूर रहता है. इस कारण प्रतान वस्तु को चारों ओर से जकड़ देता है पौधों में हार्मोन पादब हार्मोन या फाइटो हार्मोन ऐसे रसाइन तत्व हैं, जो की पौधों द्वारा प्राकृतिक रूप से उत्पन होते हैं जब ये कम सांद्रण में उपस्तित होते हैं, तो एक या एक से अधिक कारी की प्रक्रियाओं को नियंतरित करने में सक्षम होते हैं पादब हार्मोन तत्था उनके कारे निम्निलिखित सारणी में दिये कए हैं दीप्ती कालिता तत्था पुषपन पुषपन वर्ष में एक निश्चिस समय पर होता है, तत्था ये दीप्ती काल और ताप जैसे कारकों द्वारा नियंतरित होता है कुछ पुषपन सिर्फ प्रकाश और अंदकार की अवधी तथा उसके परिवर्तन पर निर्भर करता है और इसे दीप्ती कालिता कहते हैं इसकी खोज गर्णर तथा अलाट ने सन उन्नी सो बीस में की थी दीप्ती काल के आधार पर पौधे तीन परकार के होते हैं लगू यानि अल्प प्रदीप्त काली पौधे, दीर्ग प्रदीप्त काली पौधे और तठस्थ प्रदीप्त काली पौधे लगू यानि अल्प प्रदीप्त काली पौधों को पुश्पन के लिए अधिक प्रकाश की आविशक्ता नहीं होती है उधारण तंबाकू, चावल और डहिलिया दीर्ग प्रदीप्त काली पौधों को पुश्पन के लिए अधिक प्रकाश की आविशक्ता होती है उधारण गेहूं, जुआर और मूली तठस्त प्रदीप्त काली पौधे पुश्पन के लिए दीप्त काल पर निर्भर नहीं रहते हैं उधारण टमाटर और सूरज मुखी जन्तूं में हार्मोन हार्मोन शब्द को बेलिस और स्टालिंग ने प्रतिबादित किया था जन्तूं में हार्मोन्स अंतासरावी ग्रंथियों द्वारा उत्पन होते हैं और ये रसाइन तत्व सजीवों की गतिविधियों और उनकी वृद्धी को नियंत्रित एवं समन्वेद करते हैं जन्तु हार्मोन वातावरणिये कारकों पर निर्भित दिशिये गति नहीं लाते हैं किन्तु शरीर की सलचना को बनाए रखने के लिए विभिनिक शेत्रों में नियंत्रित वृद्धी को बढ़ावा देते हैं जन्तु हार्मोन्स और उनके कार्रे तथा उनकी कमी से होने वाले रोग निमने लिखित तालिका में दिये गए हैं अन्तासरावी ग्रंथियां जो की एक दूसरे से इस्थिती, सन्रचना तथा उनके द्वारा स्रावित हार्मोन एवं उनके कारियों में भिन्न होते हैं अन्तासरावी तंत्र कई अन्तासरावी ग्रंथियों से मिलकर बना होता है जो कि शरीर के कारियों को सरावित होने वाले विशेश रसाइनों, जिने हार्मून कहते हैं, उनके द्वारा नियंत्रित तथा समनवेइत करती हैं। क्या आप जानते हैं? थाइरोइट ग्रंथी मानव शरीर की सबसे बड़ी अंता सरावी ग्रंथी है। थाइरोक्सीन की कमी के कारण शिशू में क्रीटे निस्म यानी अवरोधित वृध्धी हो जाती है, जिसमें शारीरिक, मानिसिक और जनन वृध्धी रुख जाती है। भोजन में आयोडीन की कमी के कारण घेंगा रोग हो जाता है, जिसमें गर्दन सूच जाती है। एड्रिन लीन को आपात का लीन हार्मोन या 3F हार्मोन के नाम से भी जहना जाता है पियूज ग्रंथी को समानिता मास्टर ग्रंथी भी कहा जाता है वरिद्धी हार्मोन की कमी के कारण बौनापन हो जाता है जबकि इसकी अधिक्ता से जाइगेंटिज्म यानी अतिकायक्ता हो जाता है इंसुलिन की कमी के कारण मधु में रोग हो जाता है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संग्षेप में दोराते हैं पौधे नाकेवल प्रकाश के प्रती अपितू अन्य उद्धीपनों के प्रती भी प्रती क्रिया दर्शाते हैं पादप हार्मोन अनेक प्रकार के होते हैं जैसे ऑक्सिंस, जिबेरेलिंस, साइटोकिनिंस यानी जैटिन, एप्सिसिक अमल और एथिलीन पौधों में पुष्पन तथा बीज अंकुरन प्रकाश की अवधी द्वारा नियंत्रित होते हैं और इस प्रक्रिया को दीप्ति कालिता कहते हैं पौधों के भागों की प्रकाश उद्धीपन की दिशा में गती प्रकाश अनुवर्तन कहलाती है पौधों के भागों की प्रित्वी के गृत्व की दिशा में गती गृत्वानुवर्तन कहलाती है अन्तासरावी तंत्र अन्तासरावी अथ्वा नलिका विहीन ग्रंतियों से मिलकर बना है जोकी हार्मोंज का स्रावन करती है थाइराइड ग्रंथी थाइरोक्सीन हार्मोन स्रावित करती है तथा इसकी कमी से क्रीटे निज्म यानि अवरोधी दिवरिधी रोग हो जाता है पेरा थाइराइड ग्रंथी पेरा थाइराइड हार्मोन को स्रावित करती है जो कि शरीर के अंदर केल्शियम फासफोरस के स्तर को संतलित रखता है अधिवरिक यानि एड्रिनल ग्रंथियां कोटिकोईट तथा एंटिनलीन नामक दो हार्मोन स्रावित करती है हाइपो थेलेमस ऐसे हार्मोनों का स्रावन करता है जो की पियूश ग्रंथी के अगर खंड से हार्मोन के स्रावन को नियंतरित करते हैं अगनाशे भी दो हार्मोन, इंसुलीन और ग्लुकागॉन को स्रावित करता है, जो की रक्त में ग्लुकोस के स्थर को नियंतरित करते हैं वरिशन, टेस्टोस्टेरोन तथा अंडाशे, एस्टोजेन और प्रोजेस्टेरोन का स्रावन करते हैं